हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और ऐसा नहीं है कि आपको स्टार्टिंग के दो वीडियोस देखने के बाद में कोई भी सब्सक्रिप्शन चार्ज देना हो, क्योंकि Magnet Brains चैनल पर सारी चीज़ें आपको बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाई जाती हैं। चाहे आपको IIT, JEE, NEET, NTSE, olympiad, CUET, banking, SSC कोई भी तैयारी करनी हो, उसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बेस्ट टीचर्स बेस्ट क्वालिटी के साथ में Magnet Brains आपको ये सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री में अवेलेबल करवा जाता। तो देखिए, अब हम चलते हैं यहाँ पे कक्षा ग्यारहवीं sanskrit vyakaran के Core और Elective दोनों प्रकार के बच्चों के लिए यहाँ पे जो dhatu roop की श्रृंखला हमने शुरू की है उसमें चलते हैं kri dhatu पर। क्री का अर्थ होता है करना। क्री का अर्थ क्या होता है? करना। अब यहाँ पे आपको दो थोड़ी सी उलझन हो सकती है कि एक तो ये क्री होता है और एक होता है ये क्री, ठीक है। इस क्री का अर्थ होता है करना और इस क्री का अर्थ होता है खरीदना। क्या होता है? खरीदना। तो इसको, इन चीजों को हमें याद रखना है, ठीक है। क्री और क्री में अंतर। री ऋषि जिसमें जुड़ा हुआ है वो करना बन रहा है, जिसमें र की रेफ बन के बड़ी की मात्रा लगी है वो खरीदने का अर्थ बता रही है। लेकिन यहाँ पर हम करने का अर्थ देख रहे हैं। अब जो kri dhatu है हमारी बहुत रूप बदलती है, सबसे ज्यादा रूप बदलती है। जैसे श्रु धातु में भी बदले थे, ऐसे ही kri dhatu के भी बनते हैं भाई, क्योंकि है तो भाई वही बहन बहन, क्योंकि वही देखिए श्रु, ये शा में भी र, ठीक है, ये का में भी री, तो ये ऐसे लोग हैं ना ज्यादा अपना रूप बहुत ज्यादा बदलते हैं। तो हम रूपों को तो सीखेंगे, रूप बदलेंगे कैसे, किन परिस्थितियों में बदलेंगे वो देख लेते हैं। सबसे पहले तो ये कि करना यानी काम करने की बात हो रही है। करता है, दो करते हैं, सब करते हैं, तुम करते हो, तुम दोनों करते हो, तुम सब करते हो, मैं करता हूँ, हम दोनों करते हैं, हम सब करते हैं, तुम करते थे अब नहीं करते हो, मैं करता था या कोई भी करता था, बालक करता था, छात्र करते थे, अब नहीं करते हैं, मैं करूंगा, तुम करोगे, बाकी सब करेंगे। यानी समय का प्रभाव पड़ रहा है किसी भी क्रिया पर कि नहीं? बिल्कुल पड़ता है। यानी काम तो किसी ना किसी समय पर ही होता है। वर्तमान में कर रहे होते हैं तो हम उसमें है हूँ हो जोड़ देते हैं, जो काम हमारा हो जाता है उसमें था थी थी जोड़ देते हैं, जो आगे करने वाले होते हैं उसमें हम गागी गे जोड़ देते हैं। अब तो इनको तो हम कैसे दर्शा देते हैं? संस्कृत में वर्तमान के हैं हूँ हो को दर्शाने के लिए लट लकार के प्रत्यय होते हैं, था थी थी को बताने के लिए लंग लकार होता है, और वही गागी गे क्रिया में जोड़ना हो तो उसके लिए लिट लकार के प्रत्यय होते हैं, ठीक है। अच्छा, और परिस्थिति भी कैसी हो सकती है कि अगर कोई आज्ञा दे उस पर काल का तो ना है हूं हो दिखेगा, ना ही था थी थे जुड़ेगा, ना ही गागी गे जुड़ेगा। अब कह दिया कि करो, पाठ करो और अपना कहा वाचन करो, या भी कहा किसी भी चीज के लिए बाद में आपको लगा दिया करो, ऐसा करो, स्नान करो, भोजन करो, ठीक है, स्नान करो, भोजन करो, यहाँ पे कहे, कहा जाए व्यायाम करो, तो करने की करो जो कह दिया, आज्ञा दी जा रही है, कोई समय नहीं है, केवल आज्ञा दी जा रही है, अनग-, अनुज्ञा की जाए, आज्ञा दी जाए तो उसके लिए लोट लकार बना दिया गया। उसी में, उसी कर्ण में जब हम चाहिए का अर्थ जोड़ दें कि करना चाहिए, बालक को करना चाहिए, दो बालक को करना चाहिए, तुमको करना चाहिए, सब सभी को करना चाहिए, मुझको करना चाहिए, तो चाहिए का अर्थ बताने के लिए विधिलिंग लकार होते हैं। तो हम जो धातु के रूप हैं वो पांच लकारों में पढ़ेंगे, लट, लंग, लिट, लोट और विधिलिंग। ठीक है, पांच प्रकार के हम लकारों में रूपों को पढ़ेंगे। ठीक है, अब हम पहला लकार ले लेते हैं लट लकार, यानी वर्तमान काल, यानी क्रिया, यानी कोई भी काम जब प्रेजेंट में हो रहा हो, अभी उस उसी समय में, जिस समय में आप जी रहे हो उसी समय में हो रहा हो, उसको हम वर्तमान काल कहते हैं और संस्कृत में उसको लट लकार से दर्शाते हैं। लट लकार के नौ प्रत्यय होते हैं। कौन कौन से होते हैं? ती तह अंति सी थह थह आमी आवह आमह, ये जगत प्रसिद्ध है। ठीक है, यानी ये ती तह अंति सी थह थह आमी आवह आमह, ये तो जुड़ने ही है। बस ये है कि कुछ कुछ परिवर्तन हो जाता है। तो जैसे हमने यहाँ लिखा ती तह और अंति, फिर देखा हमने सी थह और थ, फिर देखा हमने आमी आवह आमह। ठीक है, हो गया। अब यहाँ पे क्या हो गया, ये kri dhatu, kri dhatu सबसे पहले क्या होती है, अपना रूप बहुत बदलती है। हमने बताया ही था कि पहले ये जो री है ये क्या करती है, अपने गुण में परिवर्तित हो जाती है, तो क्री हो जाती है कर। अब कैसे बनी कर, अब हम बता देते हैं। क्री का वर्ण विच्छेदन कीजिए, वर्ण को तोड़िए तो क में से री निकल आया, री का गुण क्या हुआ, अर, हो गया। अब का में आ जोड़ दीजिए तो ये हो गया क और रा हो गया आधा, तो क्री से क्या बन गया, कर बन गया। ठीक है, अब इसमें ती जुड़ने से पहले यहाँ पे ओ की मात्रा का आगमन भी हो गया, तो ये हो गया करोति ठीक है, फिर यहाँ करोषि और करोमि, इन्हें इस प्रकार से याद कीजिएगा। यहाँ से याद करेंगे आपको भूल जाएंगे कि कहाँ करो होना है। यहाँ करोति लिख देंगे तो यहाँ लिख देंगे आप करोतः, यहाँ लिख देंगे करोंती। आप ऐसा भी कर सकते हैं, पर ऐसा नहीं करना है। आपको याद रखना है कि kri dhatu का जो कर बन रहा है उसमें ऊ की मात्रा लगा करके हम तीनों पुरुषों के एक एक वचन का रूप बनाएंगे, करोति, करोषि, करोमि। अब आप कहेंगे यहाँ तो सी लगता है, यहाँ पे शी क्यों लगा? तो हमने आपको कौन सी शत्व बताया है कि बालक क्या बनता है बालिकेशु, बालिका बनता है बालिकासु। तो यहाँ पे वही बा, बात है कि यहाँ पे ओ की मात्रा हो रही है, इसीलिए यहाँ पे ये स श में बदल रहा है। ठीक है, ऐसे आप याद रख सकते हैं। तो करोति, करोषि, करोमि हो गया। अब यहाँ ले लीजिए इसको कुरु कर दीजिए, क्या कर दीजिए कुरु। तो कुरु तह कुरु थह, ठीक है। यहाँ पे आप कहेंगे यहाँ पे भी कुरु होना चाहिए था, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है आवह हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो यहाँ पर र का के र के किसका परिवर्तन हो जाएगा, उ का परिवर्तन वा में हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हुआ, र जो हम र में जो उ की मात्रा लग रही थी उसको हटा दिया, ये कुर ही अकेला रहने के बाद में इसको भी हटा करके हमने ले लिया कुर्वह। क्या बन गया हमारा कुर, ठीक है। और यहाँ से आ हटा दिया और ये ले लिया वह, र को ऊपर रख दिया तो बन गया कुर्वह, ठीक है, समझ गए। और यहाँ पे बन गया हमारा कुर्मह, यानी इन दोनों आ के वजह से यहाँ पे हमने परिवर्तन देखा कि क्या बना यहाँ पे, kri dhatu बनी कुर्वह। भाई देखिए ये हो रही है kri dhatu, kri dhatu का अर में परिवर्तन हो रहा है, अर में भी होके फिर उसमें ऊ की मात्रा का आगमन होके बन गया कुर, ठीक है, क्री से बना कुर और कुर में लगा दिया वह, बन गया कुर वह कुर मह, ठीक है। यहाँ कुरु, यहाँ कुरु और यहाँ पर कुर, इतना याद रखेंगे आप, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पर भी कुर, कुर्व, यहाँ कुरु और यहाँ पे कुर्म। अब देखिए यहाँ बना हमारा क्या, कुर्वंती। अब देखिए कैसे बन सकता है, ये लिख दिया कुरु, ठीक है, यहाँ लिख दिया अंति, ठीक है। तो अब इसको अलग कीजिए, ये हो गया कुर, ऊ की मात्रा किसमें, वा में बदल जाएगी, यणची, यण वाले सूत्र से, को यणची से वा में बदली, वा में आ जोड़ दीजिए तो वा हो गया पूरा और अंत से हो गया अंति, रा को यहाँ लगा दीजिए तो बन गया कुरवंती, कुरु अंति बन गया कुरवंती, ठीक है। तो कुरुवंती, यहाँ पे कुरुथ और यहाँ पे ये, ये बन गया हमारा कुर्मह। अब देखिए जहां पे, देखिए जहां पे ये व्यंजन है वहां ज्यादा कोई परिवर्तन नहीं हुआ, कुरु तह कुरु थह कुरु थ, लेकिन जहाँ पे ये आम, आव, आम, ये सब अंति, आमी, ये सब दिखे तो वहां पर परिवर्तन हुआ हमारा। तो इसके रूप क्या बनेंगे? करोति कुरुतः कुर्वन्ति, करोषि कुरुथः कुरुत, करोमि कुर्वः कुर्मः। अब कहाँ पे प्रयोग किए जाएंगे इनको, तो उसके लिए हमें पुरुष पहचानने पड़ेंगे, क्योंकि ये जो नौ रूप है वो अलग-अलग प्रकार के पुरुषों के लिए बने हुए हैं। कौन-कौन से पुरुषों के लिए है? प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। काम करने वाले भाई कर्ता को या संज्ञा को तीन प्रकार से विभाजित किया जाता है। तीन कैटेगरी हैं। कैसी हैं? बोले फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। लेकिन यहाँ पे थर्ड नहीं है, यहाँ पे तो उत्तम है। फर्स्ट है, सेकंड है, यानी फर्स्ट क्लास है, मीडियम क्लास है और अपर क्लास है सीधा, ठीक है, उन सबसे उच्च कोटि। तो उच्च कोटि में किसको रख लिया? बड़ी चालाकी से मैं को। तो कहा मैं उत्तम, तुम मध्यम, बाकी सब प्रथम, ठीक है। अर्थात यहाँ पे उत्तम और मध्यम पुरुष के कर्ता कौन कौन से हुए? तुम और मैं, ठीक है। यहाँ पे कौन कौन से बने हमारे? मैं और तुम, ये हो गए हमारे उत्तम और मध्यम पुरुष के कर्ता। अब जब ये कर्ता बन रहे हैं तो इनमें प्रथमा विभक्ति लगेगी। अब और कैसे हो सकते हैं, ये संख्या में एक भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, बहुत सारे भी हो सकते हैं। तो कहेंगे मैं तो सिंगल ही होता है, एक ही होता है, ये दो कैसे हो सकता है, बहुत कैसे हो सकता है। तो मैं जब यहाँ पे खड़ी हूँ, हो सकता है मेरे साथ में एक और कोई आ जाए, तो हम क्या कहेंगे? मैं तो यहाँ पे है ना उपस्थित, यानी मैं तो यहाँ पे उपस्थित ही हूँ, मेरे संग में अगर कोई आ जाए तो मैं कहूंगी हम दोनों। मैं दोनों नहीं कहूंगी, मैं को द्विवचन में लगाने के लिए मैं में दो संख्या नहीं जोड़ेंगे, हम कह देंगे हम दोनों, हम दोनों आपको पढ़ा रहे हैं। अब यहाँ पे और भी दो चार लोग आ जाए तो क्या कहेंगे? मैं सब कहेंगे? नहीं कहेंगे हम सब। क्या कह देंगे? हम सब। तो मैं, हम दोनों, हम सब। तो यहाँ पे हम जब मैं, हम दोनों, हम सब हिंदी में कह रहे हैं, संस्कृत में उसको किससे दर्शाएंगे? तो कहेंगे मैं को प्रथमा विभक्ति से लेकर आओ। मैं कहाँ मिलता है हमें? अस्मद के रूपों में। तुम के रूप कहाँ मिलते हैं हमें? युष्मद के शब्द रूपों में, ठीक है। अस्मद और युष्मद के शब्द रूपों में हमें ये मिलते हैं। तो प्रथम, क्योंकि अब हम बताइए अस्मद और युष्मद के कौन से रूप उठा लें, सबके इक्कीस इक्कीस रूप बनते हैं, शब्द रूप भी इक्कीस बनते हैं, कौन से रूप उठाएं, कौन से तीन चाहिए? कहेंगे प्रथमा विभक्ति के। क्यों? क्योंकि ये कौन बन रहे हैं? काम करने वाले। मैं करता हूँ, हम दोनों करते हैं, हम सब करते हैं, तुम करते हो, तुम दोनों करते हो, तुम सब बनने ये कर्ता बन रहे हैं, कर्ता बन रहे हैं। तो कर्तरी प्रथमा, कर्ता में प्रथमा विभक्ति लगती है। तो अस्मद की प्रथमा विभक्ति के रूप क्या बनते हैं? एक वचन में अहम, आवाम, ये हो जाएगा वयम। फिर यहाँ हो जाएगा त्वम, यहाँ हो जाएगा युवाम और ये हो जाएगा हमारा यूयम। ठीक है, दोनों की ही अस्मद और युष्मद की प्रथमा विभक्ति के रूप उठा लिए। इनके क्या अर्थ निकलेंगे? मैं, हम दोनों, हम सब, या मैंने, हम दोनों ने, हम सबने, तुम, तुम दोनों, तुम सब, या तुमने, तुम दोनों ने, तुम सबने। ठीक है, अब अर्थ कैसे हम बनाएंगे? अब देखिए, अब धातु हमारी प्रयोग कैसे होगी? बाकी सब प्रथम, बाकी यहाँ पे बालक, बालिका, हाथी, घोड़ा, बैल कुछ भी हो, उन सब के लिए प्रथम पुरुष की क्रिया बनी हुई है। ठीक है, अर्थ कैसे निकलेगा? जैसे अब हम यहाँ पे बालक लिख देते हैं, बालकः, बालक को भी भाई प्रथमा विभक्ति में बना रहे हैं। क्यों? बालक कौन बन रहा है? कर्ता। कर्ता नहीं होता तो क्रिया होती कैसे? और कर्तरी प्रथमा, कर्ता को हमेशा प्रथमा विभक्ति में ही बनाना पड़ता है। तुम्हारा क्या बनेगा रूप? बालकः करोति, यानी बालक करता है। बालकौ कुरुतः, दो बालक करते हैं। बालकाः कुर्वन्ति, सभी बालक करते हैं। ठीक है, अब कहें बालक व्यायाम करता है, तो बालकः व्यायामं करोति, बालकौ व्यायामं कुरुतः, बालकाः व्यायामं कुर्वन्ति। ठीक है, तुम करते हो, त्वम करोषि, ये करोषि जो धातु है वो और किसी के लिए नहीं आएगी, सिर्फ त्वम के लिए। ये जो मध्यम पुरुष की एक वचन की क्रिया है वो त्वम के लिए ही है। ये जो हमारी द्विवचन की क्रिया है वो युवाम के लिए ही है, बहुवचन की क्रिया है वो यूयम के लिए ही है। किसी भी पुरुष की बात कर ले, किसी भी लकार की बात कर ले, मेरे पुरुष नहीं, कोई भी क्रिया हो या कोई भी लकार हो, ये पुरुष तो ये कंफर्म है कि ये ही रहने वाले हैं। ये छह लोगों के लिए ही ये छह क्रियां बनी हैं। ठीक है, त्वम करोषि तुम करते हो, युवाम कुरुतः तुम दोनों करते हो, यूयम कुरुत तुम सब करते हो, अहम करोमि मैं करता हूँ, आवाम कुर्वः हम दोनों करते हैं, वयम कुर्मः हम सभी करते हैं। ठीक है, तो ये हो गए आपके प्रयोग। अब चलते हैं आगे का लकार। आगे का लकार हमारा कौन सा आता है? भूतकाल। भूतकाल आएगा तो भूतकाल के प्रत्यय कौन से होते हैं? त, ताम, न, अह, तम, ता, अम, आओ, आम। तो यहाँ पे क्या बनना है? पहले तो सबसे पहले आ लगा दीजिए। भूतकाल की क्रिया में सबसे पहले, यानी कोई भी काम है उसको भूतकाल में बदलना है तो उसमें सबसे पहले आ लगा दीजिए। लगा दिया, आ जोड़ दिया सभी जगह भूतकाल का। अब इसके बाद यहाँ पे भी करो करो, क्योंकि यहाँ पर भी हमने देखा था, यहाँ पर भी हमारा करो और करो था, नीचे भी करो था, लेकिन यहाँ पे अलग हो गया। लेकिन यहाँ तक तो ये सही है, अकरो अकरो हो गया। यहाँ पे अकुरु अकुरु, यहाँ पे भी वही कुरु हुआ था। यहाँ पे भी हमारा कौन सा होता है? कुरवंती हो गया, तो अकुर और या अकुरु। जैसे हमारे कैसे जो, जो क्री के परिवर्तन है वो जो लट लकार में हुए हैं वही यहाँ पर प्रयोग, यहाँ पर परिवर्तन दिख रहे हैं।
अंत के प्रत्यय क्या जुड़ते हैं? त, ताम, न, अह, तम, त, अम, आव, आम। अब ये क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए अम जुड़ रहा है, तो ये क्या बन गया? क्री से बन गया कर वम, क्योंकि ऊ की मात्रा आ रही थी तो व में परिवर्तित हो गई और आ जुड़ के ये हमारा बन गया कुरु से क्या बन गया हमारा? kri dhatu से पहले कर बन के बन गया करवम। ठीक है, देखिए जैसे जितना ये सरल हम ऐसे बता देते हैं आपको, इतने सरल होते नहीं है क्योंकि ये सूत्रों से की सिद्धि से होते हैं। ठीक है, अब क्योंकि जब आप ग्रेजुएशन में पढ़ेंगे तब आपको ये हम सूत्रों की सिद्धि भी सिखा देंगे कि कैसे ये हमारा kri dhatu कर बना, कर से कैसे फिर इसमें वा का आगमन हो गया, फिर तब इसमें अम आव आम जुड़ा, कहाँ का? भूतकाल का। ठीक है ना, तो ये फिर सूत्रों की सिद्धि हम आपको जैसे ही आपकी बड़ी कक्षाएं होंगी उनमें फिर सिखाते जाएंगे। अर्थ क्या निकलेगा? बालक करता था, दो बालक करते थे, सभी बालक करते थे। ठीक है, पहले बालक व्यायाम करते थे, दोनों बालक करते थे, सभी बालक करते थे, पर अब नहीं कर रहे हैं। तुम करते थे, त्वम अकरोह, तुम दोनों करते थे, युवाम अकुरुतम, तुम सभी करते थे, यूयम अकुरुत, मैं करता था, अहम अकरवम, हम दोनों करते थे, आवाम अकुर्वह, हम सभी करते थे, वयम अकुर्मः। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं भविष्यकाल। भविष्यकाल में सब में क्या करना होता है? श्यति बिल्कुल लट लकार जैसे प्रत्यय होते हैं, ती तह अंति सी थह थह आमी आवह आमह। ठीक है, इन प्रत्ययों के पहले श्या जोड़ दो तो श्यति श्यतः श्यंती शशि श्यथः श्यथ श्यामी श्यावह श्यामः बन गया। अब kri dhatu को करना क्या है? भविष्य काल में बड़ा सरल बना बन जाता है ये। दोनों लकारों में तो फिर भी थोड़ा सा कठिनाई होती है, लेकिन भविष्य काल को बनाना बड़ा सरल होता है। क्री से कर बनाओ, र आधा है तो व्यंजन भी लगा दो और हमारी इट का आगमन कर दो, ई जोड़ दीजिए उसमें, तो ये कर हो गया करी, और ई की है मात्रा तो इसको श, ये वाला श जुड़ेगा। ई की मात्रा नहीं होती तो स जुड़ जाता, ई का जहां आगमन होता है वहां पे श, ये वाला श जुड़ गया, श बस करिष्य बन गया। अब ती तह अंति सी थह थह आमी आवह आमह, अपने पूरे किस प्रकार के जोड़ दिए, लट लकार जैसे। अर्थ निकलेगा बालक करेगा, दो बालक करेंगे, सभी बालक करेंगे। बालकः करिष्यति, बालकौ करिष्यतः, बालकाः करिष्यन्ति। तुम करोगे, त्वम करिष्यसि, युवाम करिष्यथः, यूयम करिष्यत, अहम करिष्यामि, आवाम करिष्यावह, वयम करिष्यामः। तो भूतकाल के बनाने तो बड़े सरल है। अब चलते हैं अपने कहाँ पर, फिर से अब लोट लकार पर। ठीक है, लोट लकार के प्रत्यय क्या करते हैं? लोट लकार के प्रत्यय उसमें आज्ञा जोड़ देते हैं। बालक करो, दोनों बालक करो, सभी बालक व्यायाम करो। ठीक है, बालक व्यायाम करो तो बालकः व्यायामं करोतु, ठीक है, दोनों बालक स्तुति करो, दोनों बालक यज्ञ करो, दोनों बालक जो भी काम करो, तो क्या बालकौ कुरुताम, सभी बालक करो, बालकः कुर्वन्तु। तुम करो, त्वम कुरु, युवाम कुरुतम, यूयम कुरुत। अहम करवाणी, मैं करूं, हम दोनों करें, आवाम करवाम, वयम करवाम, हम सब करें। ठीक है, याद कैसे रहेंगे? लंग लकार जैसे प्रत्यय, त ताम न अह तम ता अम आव आम, तो त की जगह पे हो गया ये तू, ताम जैसा का तैसा, न में तू और जुड़ गया तो बन गया तू ताम अंतु। त ताम न होता है, त ताम ना की जगह हो गया तू ताम अंतु। ठीक है, इतना सा परिवर्तन हुआ बस। फिर अहतम त होता है कि नहीं होता है भूतकाल की क्रिया में? अहतम त, तो विसर्ग हटा दो तो अतमता लंग लकार हमारे लोट लकार का हो गया, आज्ञा का हो गया। अम आव आम, तो यहाँ पे ये अम नहीं होता है, आम ही नहीं होता है, ये आनी बनता है, सबसे अलग बनता है आनी। कि लेकिन यहाँ पे ये जो र है ना, वो र ने ना को अणा में बदल दिया, तो ये हो गया करवाणी। क्या हो गया? करवाणी। ठीक है, यानी आनी आओ आम, तो ये बन गया करवाणी, करवाव, करवा। ठीक है, यहाँ करोतु, यहाँ सब में ओ की मात्रा आ रही है अब, लेकिन विधिलिंग लकार में बिल्कुल अलग हो जाएगी। देखिए लट में आई, लंग में आई और लोट में आई। विधिलिंग जो हमारा भविष्यकाल बना तो उसमें तो करिष्यति ई की मात्रा आ गई थी, तीन में तो ओ की मात्रा आई कि नहीं आई? करोति, ठीक है, अकुरु, अकरोत, और ये हो गया करोतु। तीन में देखें तो एक ही जैसी मात्रा है आपको ओ की दिखेगी एक वचन में। देखिए यहाँ से देखिए करोत, भविष्यकाल को छोड़ो तो अकरोत, और यहाँ देखो तो करोति। ठीक है, इस प्रकार से हम एक दूसरे को देख करके, ध्यान करके कि कहाँ पे कौन सा परिवर्तन हो रहा है, उस हिसाब से हम अपने रूपों को याद रख लेते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ करोत, कुरुताम, कुरुवंतु, ज्यादातर सभी में आपको कुरु कुरु ही दिखेगा दोनों तरफ, यहाँ करोत दिखेगा, यहाँ कुरु हो गया, कुरु कुरुतम कुरुत, क्योंकि कुछ होना ही नहीं था इसमें। ठीक है, आ जुड़ना था सीधा तो जुड़ गया। यहाँ यहाँ पे क्या हुआ, आनी आव आम, आ जुड़ रहा था तो यहाँ पे हो गया करवाणी, करवाव और करवाम। ठीक है, आमी आनी आव आम जो जुड़ता है उस आ के परिवर्तन से ये करवाणी, करवाव और करवाम रूप में बदल गए। अविधिलिंग लकार में बालक को करना चाहिए, दो बालकों को करना चाहिए, सभी बालकों को करना चाहिए, तुम्हें करना चाहिए, तुम दोनों को करना चाहिए, तुम सभी को करना चाहिए, मुझे करना चाहिए, हम दोनों को करना चाहिए, हम सभी को करना चाहिए। यहाँ पे क्या हो जाएगा भाई, अलग हो गया, कुर कुरिया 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 बढ़िया, कु में, कु के बाद में ये क्री से ये हमारा क्या बन रहा है, कर, और कर से भी बन गया कुर।
कर से भी बन गया ये कुर, ठीक है। अब इसमें विधिलिंग यानी चाहिए का अर्थ जोड़ना है तो या लगा दीजिए, तो ये हो गया हमारा कुर्य, ठीक है। अब इसमें हमें क्या जोड़ने हैं, लंग लकार जैसे भूतकाल जैसे त ताम न जोड़ना था, नहीं ना नहीं जोड़ेंगे, विधिलिंग लकार है तो यूह जोड़ेंगे। जो परिवर्तित है बस उसको हमें याद रखना है, बाकी के त ताम युहु। यहाँ पे अभी हो गया कोरिया, बस इतना बना लिया। अब इसमें हम प्रत्यय जोड़ते जाएं, त फिर ताम, त ताम, यहाँ पे सिर्फ अलग हो जाएगा कुरियो, फिर बना कुर्याह अह, फिर कहा तम, फिर कहा त, तो ये इस प्रकार से देखिए रूप बनते जा रहे हैं। फिर हमारा अम आव आम, तो कुरियाम कुरियाव कुरियाम लीजिए, तो ये विधिलिंग लकार हो गए और चाहिए का अर्थ जुड़ गया। तो इस प्रकार से ये हो जाते हैं हमारे kri dhatu के रूप। kri dhatu के रूप बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, इनको जरूर याद रखिएगा, क्योंकि इनसे जुड़े हुए आपके प्रश्नोत्तर पूछ लिए जाते हैं, तो हमें पता होना चाहिए कि कहाँ पे कुरु हो रहा है, कहाँ पे कहाँ पे करो हो रहा है, कहाँ पे कुर्व बन रहा है, ठीक है। ये सारे वीडियो कहाँ मिलेंगे आपको, यूट्यूब पे, Magnet Brains की वेबसाइट पे, और चाहे तो आप एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। अच्छा, एप्लीकेशन और वेबसाइट बिल्कुल एक जैसे हैं। जब आप इनको ओपन करेंगे, वेबसाइट कैसे खोलेंगे, गूगल टैब पे जाइए, लिखिए Magnet Brains dot com, enter करेंगे, वेबसाइट पेज ओपन हो जाएगा। ऐसे ही एप्लीकेशन का भी पेज खुल जाएगा। अब एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज के नीचे English, Hindi medium, UP, Bihar, IIT, NEET, देखिए सारी तैयारियां आप कर सकते हैं। देखिए और क्या चाहिए आपको, CUET, olympiad, NTSE, सारी चीज़ें दे दी हैं। जिस जिस कोर्स को आप क्लिक करेंगे ना, उसी से जुड़े हुए सामने पेजेस आ जाएंगे। यहाँ पे क्लास होंगी, क्लास क्लिक करेंगे, क्लास के वीडियोस आ जाएंगे। मान लीजिए इंग्लिश मीडियम में आपने 11th class को क्लिक किया, 11th class के वीडियो की लिस्ट आ गई। संस्कृत भास्वती पूरी हो चुकी है, व्याकरण को पढ़ा, व्याकरण के वीडियोस आ गए, संधि के 22 लेक्चर, प्रत्यय के 17, क्लिक करेंगे, वीडियो ओपन हो जाएगा। और बड़ी बात क्या है इसमें, कहेंगे ऐसे तो यूट्यूब पे भी मिल जाते हैं, लेकिन यूट्यूब पे क्या होता है, हमें सही तरह से आप लिस्ट को नहीं ढूंढ पाते हैं और सोचते हैं कि पता नहीं मैम ने करवाए या नहीं करवाए। तो अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज होके प्लेलिस्ट आपको कहाँ एप्लीकेशन और वेबसाइट पे मिल जाएगी, तो वहाँ पे आप जाइए और उनको सर्च कीजिए। और ये जो kri dhatu के हमने जो रूप बताए हैं, इनके आप क्या कीजिए, कर्ता बनाइए, उनके संग में ये क्रिया जोड़िए और हर एक लकार के नौ नौ वाक्य बनाइए, जिससे कि क्या होगा, आपको याद हो जाएंगी चीज़ें और अर्थ भी आने लगेगा आपको। मिलते हैं अगले वीडियो में और अपनी कुछ धातुओं को सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।